मेट गाला में ड्रेस की वजह से उड़ाया गया था मजाक रोते हुए घर गई थी ये सूपर मोडल अमेरीकी रियलेटी टीवी स्टार किम करदाशिया अपने फैशन सेंस को लेकर दुनिया भर में मशूर है हाला कि कई बार उन्हें इसके लिए ट्रोल भी किया जा चुका है किम ने हाल ही में वोक से बताया है कि 2013 के मेट गाला इवेंट में पहनी गई अपनी ड्रेस पर मीम्स देखकर वे पूरे रास्ते रोते हुए घर गई थी उन्होंने बताया मुझे भरोसा नहीं हो रहा था काउच से मेरी तुलना करते हुए काफी मीम बने थे मैं प्रेग्मेंट थी और काफी मोटी थी मैं सोचने लगी कि जब मैं पहली बार बाहर जाऊंगी तो काफी बड़ी दिखूंगी किम ने कहा हाला कि कुछ लोगोंने मेरे ड्रेस की तारीफ की थी बता दे किम इस बार के मेट गाला में भी अलग अंदाज में नज़र आई थी इस दोरान किम ने ट्रांस अपेरेंट पहनी हुई थी जिससे पानी की बूदे टपकती नज़र आ रही थी ऐसा लग रहा था मानू किम समुंदर से नहा कर सीधा मेट गाला पहुँझगी हो किम की ये ड्रेस आठ महिने में बन कर तैयार हुई थी किम ने एक इंटर्व्यू में कहा था ड्रेस की बज़े से उनकी पीट और पेट पर चोट के निशान मिले उन्होंने स्विकार किया था कि इस डिजाइनर ड्रेस की फिटिंग की वज़े से उन्हें काफी दर्द का सामना करना पढ़ा मैंने अपने जीवन में कभी भी ऐसा दर्द महसूस नहीं किया फिगर को दिखाने के लिए उनकी ड्रेस इतनी टाइट बनाई गई थी कि किम का चलना, उठना, बैटना यहां तक की टॉयलेट जाना भी मुश्किल था किम कारदशन हमेशा से ही अपनी बातों के चलते विवादों में घिरी रहती हैं इतना ही नहीं अमरीकी टीवी स्टार किम साल 2018 में इंटरनेट पर सर्च होने वाली सबसे खतरनाक सेलेब्रिटी हैं साइबर सेकेवरेटी फर्म में केपी ने ऐसे ही सेलेब्रिटीज की एक सूची जारी की थी जिनके नाम के सर्च में कई खतरनाक लिंक शामिल होते हैं